अब आगे की कहानी देखते हैं, मतलब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 18 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए क्या दिया है, बोल रहा है कि केंद्र ए से प्रारंभ करते हुए बारी बारी से केंद्रों ए और बी को लेते हुए त्रिज्याओं 0.5 सेंटीमीटर, 1 सेंटीमीटर, 1.5 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर अब आगे वाले उत्तरोत्तर अर्धवृत्तों को खींचकर एक सर्पिल स्पाइरल बनाया गया है, जैसा कि आकृति 5.4 में दर्शाया गया है। 13 क्रमागत और अर्धवृत्तों से बने इस सर्पिल की कुल लंबाई क्या है? ये क्वेश्चन अपने आप में बेहतर क्वेश्चन है, जरा समझिए। हमसे बोल रहा है कि कोई स्पाइरल बनाया गया है, ठीक है, लेकिन वो स्पाइरल अर्धवृत्त है, अर्धवृत्त है और 13 स्पाइरल बनाए गए हैं जो अर्धवृत्त है। पहला जो शुरू होता है, मान लीजिए कि ये शुरू होता है ऐसे, ठीक है, दूसरा यहीं से ऐसे, तीसरा यहीं से ऐसे, चौथा यहीं से ऐसे, पांचवा ऐसे, छठा आपका इस तरीके से। आप कहानी समझ पाए? और ऐसे अपने को 13, ये 13 बनाए गए हैं, टोटल कितने हैं? 13। तो हम पहले ही समझ गए कि जब 13 बनाए गए हैं तो n बराबर कितना होगा? 13। टोटल संख्या कितनी है? 13। अच्छा, टोटल लंबाई बताना है, ठीक है। और ये आपका कुछ इस तरीके से दिया गया है कि ये सेंटर ए है, मतलब ये ए है और ये आपका बी है और इसी तरीके से आगे सी डी। लेकिन इसके लंबाई के बारे में बोल रहा है कि ये एल वन मान लीजिए इसकी लंबाई और नीचे वाले की आप एल टू मान लीजिए। देखिए हम इसकी बात कर रहे हैं, इसकी एल वन हो गई, यहाँ से यहाँ तक एल वन, और फिर ये जो यहाँ से यहाँ तक एल टू, यहाँ से यहाँ तक आपका एल थ्री हो गया, और ये यहाँ से यहाँ तक ये वाला एल फोर, और फिर यहाँ से यहाँ ये वाला एल फाइव ऐसा हुआ, फिर ये यहाँ से गया है ये आपका एल सिक्स, इस तरीके से आगे बढ़ते चला जा रहा है, ठीक है। तो अपने को यही बोल रहा है कि कुल लंबाई कितनी है, कुल लंबाई कितनी है। और यहाँ पे बोला गया है कि जो ये छोटा वाला है उसका जो त्रिज्या है 0.5 है, उससे बड़े वाले का 1 है, उससे बड़े वाले का 1.5 है, उससे बड़े वाले का 2 है, 2.5 है, 3 है, 3.5 है, ऐसे करते करते आगे मूव करना है। हमें टोटल लंबाई बतानी है। लंबाई का मतलब होता है परिमाप, लंबाई का मतलब परिमाप। अगर हम किसी त्रिज्या के परिमाप की बात करें, सॉरी, हम किसी सर्किल, सर्किल का मतलब वृत्त, तो हम किसी वृत्त की बात करें तो जो वृत्त का परिमाप होता है यानी सर्कल का परिमाप होता है, सरकमफरेंस, सर्किल का परिमाप मतलब वृत्त का परिमाप ये होता है टू पाई आर, ऐसा होता है। लेकिन अगर हम अर्धवृत्त की बात करते हैं तो अर्धवृत्त का जो परिमाप होता है, अर्धवृत्त का हम किसकी बात कर रहे हैं, परिमाप की। तो अर्धवृत्त का जो परिमाप होगा वो इसका आधा हो जाएगा, मतलब टू पाई आर का आधा, यानी ये बनेगा पाई आर के बराबर। तो अर्धवृत्त का जो परिमाप होगा पाई आर होगा और वृत्त का परिमाप जो होगा वो टू पाई आर होगा, ठीक है। अब हमसे बात कर रहा है तो हम यहाँ से लिखेंगे एल वन। एल वन का मतलब हम इसके लंबाई की बात करते हैं, तो इसका ये अर्धवृत्त है, अर्धवृत्त का परिमाप पाई आर, तो पाई आर वन और आर वन की वैल्यू बाय द वे इसकी त्रिज्या, देखिए हम ऐसा मान लेंगे कि जो एल वन है, जो एल वन है मतलब ये वाली लेंथ छोटा वाला है, इसकी त्रिज्या आर वन ज़ीरो पॉइंट फाइव है, इसकी त्रिज्या दूसरे वाले की आर टू वन है, तीसरे वाले की त्रिज्या है वन पॉइंट फाइव, चौथे वाले की है टू, ऐसा आप लिखेंगे। ये सब के सब सेंटीमीटर में ऐसे दे रखे हैं, बात को समझ गए। तो पाई आर वन, एल वन का मतलब पाई आर वन। अब इसकी बात करें तो पाई और आर वन की वैल्यू कितनी है, तो आर वन की वैल्यू आपकी दे रखी है ज़ीरो पॉइंट फाइव, तो ये लिखेंगे आप ज़ीरो पॉइंट फाइव। इसी तरीके से एल टू की बात करेंगे तो पाई आर, ये एल टू, एल टू क्या होगा, आधा ये भी है, तो ये लिखेंगे पाई आर और आर के प्लेस पे वन। एल थ्री की बात करेंगे तो पाई और आर, और आर की वैल्यू है वन पॉइंट फाइव। एल फोर की बात करेंगे तो पाई और ये आएगा टू, इस तरीके से, ठीक है। आगे ऐसे ही बढ़ते चले जाएंगे और आप एल तेरह तक पहुंचना है आपको, कहाँ तक पहुंचना है, तेरह तक। तो अब हमसे पूछा है कि आप बताइए कि टोटल लंबाई कितनी हुई, तो ये एक एपी बनेगी, कैसे बनेगी अब वो ज़रा समझिए। देखिए हम बात कर रहे हैं एल वन की, तो एल वन, फिर ये एल टू, एल टू, ये एल थ्री, एल फोर, ये लंबाई की बात हो रही है, और यहाँ से हम चलेंगे एल थर्टीन तक, ठीक है। एल वन की लंबाई की बात करें तो इसको आप लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट फाइव पाई, इसको आप लिख सकते हैं वन पाई, इसको आप लिख सकते हैं वन पॉइंट फाइव पाई, इस तरीके से आगे मूव करेंगे तो ये आपका ज़ीरो पॉइंट फाइव पाई आ जाएगा, ये आपका आएगा वन पाई, ये आपका आएगा वन पॉइंट फाइव पाई और ये आपका आएगा टू पाई, ऐसे आगे बढ़ते चले जाएंगे, ठीक है। तो देखिए अगर ये एपी बनेगा, यहाँ पे एपी बनेगा, और जब एपी बनता है तो हम इसमें कहेंगे कि जो प्रथम पद है यानी ए, ए की वैल्यू आपकी ज़ीरो पॉइंट फाइव पाई है।
अगर हम डी की बात करें तो इसमें से इसको घटाएंगे, यानी कि वन पाई में से अगर हम 0.5 पाई घटाते हैं तो ये बचेगा 0.5 पाई, 0.5 पाई ये बनेगा, ठीक है। अब देखिए ये मिल गया, तो अब हमें कैलकुलेट करना है कि टोटल लंबाई, यानी कि हम बात करने जा रहे हैं कुल लंबाई के बारे में। तो कुल लंबाई का मतलब लिखेंगे एस एन, और एस एन का मतलब ये आएगा, कुल लंबाई का मतलब ये आएगा कि आप बोल सकते हैं एल टोटल, और एल टोटल जो होगा वो एस एन के बराबर होगा। और यहाँ पर एन की वैल्यू तेरह दे रखी है, टोटल कितने हैं तेरह, तो यहाँ पे एस एन नहीं लिखेंगे, यहाँ पर एस तेरह लिखेंगे। तो ये हमारा फिर क्या आएगा एस तेरह। तो देखिए N by two, two A plus N minus one into D हमारा फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे एन बाई टू यानी कि तेरह बटे में दो, फिर दो ए, और ए की वैल्यू आपकी दे रखी है zero point five pi, two A plus N minus one, N की वैल्यू है तेरह माइनस वन इंटू डी, और डी की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फाइव पाई दे रखी है, तो ज़ीरो पॉइंट फाइव पाई ये आपके डी की वैल्यू आ गई। देखिए तेरह बटे दो ऐसे ही रहने देंगे, जब दो का इस ज़ीरो पॉइंट फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो वन पाई आएगा, अरे पाँच दूनी दस, ये आएगा एक, प्लस तेरह में से एक घटाएंगे तो बारह, ये गुणे ज़ीरो पॉइंट फाइव पाई आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा, ये आ जाएगा तेरह बटे में दो। अब देखिए वन पाई प्लस बारह पच्चीस साठ, साठ को क्या लिखेंगे छः, क्योंकि एक जीरो ऐसा ही तो लिखेंगे ना, तो ये हो जाएगा तो पाई। अब देखिए तेरह बटे में दो, फिर ये आपका आ जाएगा छः पाई, छः पाई प्लस एक पाई, तो ये सात पाई आ गया, ठीक है। अब इसे सॉल्व करें तो तेरह बटे में दो गुणे सात, और पाई की वैल्यू जो होती है पाई बराबर होता है आपका बाईस बटे में सात, तो पाई जो ये पाई है, पाई की वैल्यू हम लिखेंगे बाईस बटे में सात, सात से सात गया, दो से ग्यारह, तो ग्यारह तिया तैंतीस और ग्यारह एकम ग्यारह तीन चौदह, एक सौ तैंतालीस सेंटीमीटर आएगा। मतलब कहने का ये है कि जो यहाँ से स्पाइरल बनेगा, स्पाइरल बनेगा तेरह जो बनेगा अर्धवृत्त, उसकी टोटल यानी ओवरऑल जो लंबाई आएगी वो 143 सेंटीमीटर आएगी। ये क्वेश्चन अपने आप में बेहतर क्वेश्चन है, इसे आप स्टार लगा लीजिए, ठीक है, और इसे कॉपी कर लीजिएगा और अच्छे से एक दो बार रिवाइज कर लेंगे तो ये क्वेश्चन आपसे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए जी अब आगे बढ़ते हैं।
हाँ जी, चलिए नेक्स्ट यानी कि 19 नंबर के क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। चलिए 19 नंबर का क्वेश्चन क्या दिया गया है कि 200 लट्ठों यानी लॉक्स की बात हो रही है को ढेरी के रूप में इस प्रकार रखा जाता है कि सबसे नीचे वाली पंक्ति में 20 लट्ठे, उससे अगली पंक्ति में 19 लट्ठे, उससे अगली पंक्ति में 18 लट्ठे इत्यादि। जो फोटो दिया गया है उस फोटो को देखिए, ये 20 लट्ठे कितनी पंक्तियों में रखे गए हैं तथा सबसे ऊपरी पंक्ति में कितने लट्ठे हैं, ये क्वेश्चन है। देखिए ये भी क्वेश्चन ठीक ठाक क्वेश्चन है, आप थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो हो जाएगा। बोल रहा है कि टोटल लट्ठों की संख्या जो है, अच्छा ढेर बनाना है, ठीक है, जैसे ये है ना, तो ऐसे 200 सपोज कर लीजिए मार्कर हैं, तो सबसे नीचे वाले में 20 मार्कर ऐसे रखे गए हैं, उसके ऊपर 19, उसके ऊपर 18 और उसके ऊपर फिर 17, फिर 16, ऐसे करते करते और 200 लट्ठों को ख़त्म करना है। तो बोल रहा है कि कितने रोज़ बनेंगे, मतलब कितनी पंक्तियां बनेंगी, पहली बात तो ये है। दूसरी बात हमसे ये पूछ रहा है कि सबसे आखिरी वाली जो रो रहेगी उसमें कितने लट्ठे होंगे, आखिरी वाले पंक्ति में कितने लट्ठे होंगे। तो हम यहाँ पे बात कर रहे हैं कि टोटल जो लट्ठों की संख्या है वो कितनी है, 200। तो हम बात करेंगे कि टोटल यानी कुल, कुल लट्ठे, कुल लट्ठे का मतलब अपन बोलेंगे एस एन, ठीक है। टोटल कितने हैं तो एस एन सबको जोड़ दिए और ये है 200 के बराबर। बात समझ में आ रही? देखिए चैप्टर के हिसाब से अपन बात करेंगे, जब कुल की बात करेगा तो अपन एस एन लिखेंगे। समझ में आ रही है बात? अब यहाँ समझिए, हमसे ये बोला है कि जो सबसे नीचे वाला है इसमें 20 है, उससे ऊपर वाले में 19 है, उससे ऊपर वाले में 18 है, उससे ऊपर वाले में 17 है, उससे ऊपर वाले में 16 है, और ऐसे करते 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 ये टोटल हमसे पूछ रहे 200 लट्ठों लट्ठे खपत करना है।
और सबसे आखिरी वाला जो ये लट्ठा बचता है, सबसे आखिरी, सबसे आखिरी वाली पंक्ति, इस पंक्ति में कितने लट्ठे हैं और ये कितनी पंक्तियां बनेंगी इसकी बात कर रहा है, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले तो अपन ये बोल दें, यहाँ पे हम मान लें कि पंक्तियों की संख्या, माना पंक्तियों की संख्या n है, कितनी पंक्तियां हैं, n पंक्तियां हैं, ठीक है। अब अगर n पंक्तियां हैं तो इसमें बोला गया है कि पहले में 20 है, दूसरे में 19 है, तीसरे में 18 है और ऐसे 200 खपत करना है, ठीक है। तो हम कहेंगे कि टोटल, टोटल कितने हैं, मानेंगे कि n, n पंक्तियां हैं, लेकिन सभी को मिला के टोटल कितना हो रहा है, टोटल अट्ठे 200 हो रहे हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पर ए की बात करें तो ये एक एपी बनेगी, इसमें ए बराबर 20 आएगा। अगर हम डी की बात करें तो हम लिखेंगे 19 माइनस बीस, तो 19 माइनस बीस आपका आएगा माइनस एक, और यहाँ पे n, ये n की वैल्यू क्या होगी ये हमसे हमें बताना है, ठीक है। एक तो n की वैल्यू बतानी है, दूसरा बताना है कि जो आखिरी है उसमें कितने लट्ठे हैं, ये हमें बताना है, ठीक है। जरा आगे की कहानी समझिए। यहाँ पर हम लिखेंगे एस एन बराबर एन बाई टू, अब टू ए, टू ए की वैल्यू आपकी बीस है तो two A plus N minus one into D, और डी की वैल्यू माइनस वन है, और ये सभी मिला के हैं दो सौ के बराबर, ठीक है। तो ये आएगा एन बाई टू और ये बीस दूनी कितना होगा चालीस प्लस, अच्छा माइनस और प्लस आपका माइनस होगा, माइनस प्लस माइनस, ये तो आएगा माइनस, ये आपका आएगा एन माइनस वन ऐसा बराबर ये आपका होगा दो सौ। बात समझिए। अब यहाँ पे एन बाई टू, अच्छा टू ये भाग में इधर भेज देंगे तो गुणा में आ जाएगा, तो ये एन एन, अब अंदर देखिए ये चालीस माइनस इसके आगे प्लस है तो माइनस, माइनस माइनस आपका आएगा प्लस, ये बराबर दो सौ गुणे दो होगा, मतलब ये आपका आएगा चार सौ, ठीक है। अब देखिए इसका अंदर ये चालीस और एक इकतालीस हो जाएगा एन, तो ये इकतालीस माइनस एन बराबर ये आपका आएगा चार सौ, ठीक है। अब एन से अंदर गुणा करिए तो एन का अंदर गुणा करेंगे तो इकतालीस एन ये आएगा माइनस एन का एन में करेंगे तो एन स्क्वायर बराबर ये आपका चार सौ आ जाएगा, ठीक है। ज़रा इसको सबको एक तरफ लेके आइए या इसको इधर लेके जाइए, तो ये माइनस इधर जाएगा तो प्लस एन स्क्वायर, ये प्लस है इधर जाएगा तो माइनस इकतालीस एन और ये प्लस है तो प्लस चार सौ बराबर ये आपका आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है, चार सौ बराबर ज़ीरो ये आपका आ जाएगा। चलिए जी इसको हम हटा देते हैं, ठीक है। आगे समझिए, यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये अपना आ गया है एन स्क्वायर माइनस इकतालीस एन प्लस चार सौ बराबर ज़ीरो, ठीक है। अब इसे अपने को सॉल्व करना है, देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। तो ये चार सौ गुणे एक है, हमें इकतालीस लाना है, तो चार सौ गुणे एक और इसमें जोड़ घटा के इकतालीस लाना है, तो इसे लिख क्या सकते हैं अपन, इसे लिख सकते हैं कि चार गुणे सौ और इसे हम लिख सकते हैं चार गुणे चार गुणे पच्चीस, पच्चीस चौक को सौ चौक को चार सौ। देखिए चार चौक को सोलह और ये गुणे पच्चीस, अगर हम सोलह में पच्चीस जोड़ दें, अगर पच्चीस में हम सोलह जोड़ दें तो ये आ जाता है इकतालीस। यानी कि हम इसको, इसको हम ये लिख सकते हैं और इसको फिर हम ये बना सकते हैं, क्योंकि बीच में इकतालीस दिया है तो इसको जोड़ के इकतालीस बनाया जा सकता है। यानी कि हम इकतालीस की जगह, इकतालीस की जगह लिखेंगे सोलह प्लस पच्चीस ये एन प्लस चार सौ बराबर ज़ीरो, ठीक है। तो ये आ जाएगा N square minus plus minus सोलह एन माइनस प्लस माइनस पच्चीस एन प्लस चार सौ बराबर ज़ीरो, ये आ जाएगा। देखिए यहाँ से n कॉमन लेंगे तो n माइनस सोलह ये बनेगा, यहाँ से माइनस पच्चीस जब कॉमन लेंगे तो n माइनस सोलह बराबर ये आपका ज़ीरो बनेगा। N माइनस सोलह, एन माइनस सोलह कॉमन ले लेंगे तो n माइनस सोलह बाहर आ गया, अंदर बचा n माइनस पच्चीस और ये आ गया ज़ीरो के बराबर। तो यहाँ से एक बार n माइनस सोलह बराबर ज़ीरो लिखेंगे और एक बार हम लिखेंगे n बराबर पच्चीस, ठीक है, ये लिखेंगे अपन। तो देखिए यहाँ से आपका आ जाएगा कि n बराबर सोलह और यहाँ से n बराबर आपका पच्चीस आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हाँ जी देखिए यहाँ पे n की वैल्यू 16 आई है यानी 16 और n की वैल्यू 25 आई है, ठीक है। दो तो आ गया है कि या तो 16 रो बनेंगे यानी कि 16 पंक्तियां होंगी या तो 25 पंक्तियां होंगी, लेकिन दोनों सही नहीं है। दोनों में से केवल एक ही कोई सही होगा, दोनों में से कोई एक ही सही होगा। अब ज़रा देखते हैं कि कौन सा सही है, ठीक है। हमसे आगे ये पूछा है कि जो अंतिम पंक्ति है, अंतिम पंक्ति में कितने लट्ठे हैं, ये अपने से पूछा गया है। तो अब हम बताएंगे कि कितने लट्ठे हैं। तो देखिए अब हमें ये पता चल गया कि एक तो n बराबर या तो ये हम हटाते हैं, या तो n बराबर 16 आएगा या तो n बराबर 25 आएगा। तो n बराबर अगर 16 है तो जो आखिर आखिरी आखिरी नंबर है यानी कि सोलहवां, सोलहवीं पंक्ति है, सोलहवीं पंक्ति में कितने लट्ठे आएंगे, अब अपने को ये कैलकुलेट करना है। सोलहवीं पंक्ति में कितने लट्ठे आएंगे, ठीक है, ये कैलकुलेट करना है। तो हम ये निकालने की ए सिक्सटीन, ए सोलह, तो हम ए सोलह निकालेंगे और ए सोलह पता करेंगे कि ए सोलह में कितने लट्ठे आएंगे, ठीक है, ए सोलह। चलिए यहाँ से अपन इसको हटाते हैं। हाँ जी, ज़रा यहाँ से देखिए, ये 20 है। अब यहाँ से हमने देखा था कि a बराबर 20 है आपका और d बराबर आपका माइनस एक है और a सोलह निकालना है। तो ज़रा a सोलह निकालने का तरीका देखिए, हम लिखेंगे a सोलह बराबर a प्लस सोलह माइनस एक इंटू डी, यही लिखेंगे। A बराबर आपका 20 दे रखा है तो 20 प्लस सोलह में से एक घटाएंगे तो 15 गुणे d की वैल्यू कितनी है, माइनस एक है, तो यहाँ रखेंगे माइनस एक, तो यहाँ से 20 माइनस प्लस माइनस और 15 एकम 15, जब घटाएंगे तो आएगा 5, यानी कि ए सोलह बराबर आपका आ गया 5, यानी कि सोलहवीं पंक्ति में 5 लट्ठे होंगे। एक आंसर मैच कर गया, मतलब एक आंसर आ गया। जरा दूसरा देखते हैं। अब हम देखना चाहते हैं n बराबर 25 रख के कि 25वीं पंक्ति बनेगी कि नहीं बनेगी। अगर बनती है तो ठीक, और नहीं बनती है तो फिर नहीं ठीक है। चलिए तो भी ठीक है। तो ए पच्चीस अब देखेंगे तो ये बराबर आएगा ए प्लस पच्चीस माइनस एक इंटू डी। जरा ए की वैल्यू 25 दे रखी है, 25 में से एक घटाएंगे तो 24 बचेगा, गुणे अब d की वैल्यू माइनस एक है तो ये 20 माइनस प्लस माइनस और ये आ गया 24, ये आ गया माइनस चार, यानी कि 25वीं पंक्ति में माइनस चार लट्ठे हैं। ऐसा हो ही नहीं सकता है। ये निगेटिव आ गया, निगेटिव आने का मतलब यानी ऋणात्मक आने का मतलब कि 25वीं पंक्ति बनेगी ही नहीं। इसका मतलब कि आखिरी पंक्ति क्या होगी, 16। आखिरी पंक्ति क्या होगी, 16, और 16वीं पंक्ति में कितने लट्ठे बनेंगे, 5 लट्ठे। ये ऋणात्मक यानी निगेटिव आने के कारण ये आंसर रिजेक्ट हो जाएगा और ये आंसर अपना करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए अब हम देखेंगे इसका लास्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 20।
देखिए ये भी अपने आप में बहुत बेहतर क्वेश्चन है और जो हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखने जा रहे हैं वो भी बेहतर है। चलिए बीसवां क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या दे रखा है कि एक आलू दौड़ यानी पोटैटो रेस है में प्रारंभिक स्थान पर एक बाल्टी रखी हुई है, ठीक है, जो पहले आलू से पाँच मीटर की दूरी पर है तथा अन्य आलुओं को एक सीधी रेखा में परस्पर तीन मीटर की दूरियों पर रखा गया है, ठीक है। इस रेखा पर दस आलू रखे गए हैं। अब फोटो में आप देख सकते हैं कि फोटो आपको क्या दिख रही है। आगे की कहानी में ये बोल रहा है कि प्रत्येक प्रतियोगी बाल्टी से चलना प्रारंभ करती है, निकटतम आलू को उठाती है, उसे लेकर वापस आकर उसे लेकर वापस आकर दौड़कर बाल्टी में डालती है, दूसरा आलू उठाने के लिए वापस दौड़ती है, उसे उठाकर वापस बाल्टी में डालती है और वह ऐसा तब तक करती है जब तक सभी आलू बाल्टी में न आ जाएं। <clears throat> इसमें प्रतियोगी को कुल कितनी दूरी दौड़नी पड़ेगी, ये अपना मतलब क्वेश्चन है, जरा इसे समझिएगा। ये बीसवें नंबर का क्वेश्चन है। इसमें क्या बोल रहा है कि एक आलू दौड़ है, यानी कि अपन कहेंगे कि देखिए ये एक बाल्टी है, अरे आप चलिए ऐसा ही मान लीजिए ये ऐसी कोई बाल्टी है, ठीक है, और इससे पाँच मीटर की दूरी पर पहला आलू है, मतलब बाल्टी से पाँच मीटर की दूरी पर पाँच मीटर की दूरी पर आलू रखा गया है, पहला आलू। दूसरा, ऐसे दस आलू रखने हैं, दूसरा आलू इससे तीन मीटर की दूरी पर रखा गया है, इससे तीन मीटर की दूरी पर ये दूसरा आलू रखा गया है। तीसरा आलू इससे तीन मीटर की दूरी पर रखा गया है, फिर इससे तीन मीटर पर चौथा, इससे तीन मीटर पर पांचवा, छठा, सातवां, आठवां और ऐसे नौवां, और ये फिर आपका दसवां, तो ये आलू लास्ट है, ठीक है। तो तीन मीटर की दूरी पर है। लड़की क्या करती है यहाँ पे कि लड़की बाल्टी के पास खड़ी है, ये पहला आलू उठाती है, बाल्टी में लाके डाल देती है।
ये फिर जाती है, फिर यहाँ से फिर जाती है, दूसरा आलू उठाती है, फिर बाल्टी में डालती है, फिर जाती है, तीसरा आलू उठाती है, फिर बाल्टी में डालती है, फिर यहाँ से चौथा आलू उठाती है और बाल्टी में डालती है। ऐसा वो तब तक करती है जब तक ये दसवां आलू ख़त्म ना हो जाए, ठीक है। तो हमसे ये बोल रहा है कि क्वेश्चन में कि इसने टोटल कितनी दूरी तय करी है, ये हमें बताना है कि ये आलू दौड़ में कितना इसने दूरी तय किया है, ये अपने को बताना है। ज़रा यहाँ से कहानी समझिएगा। अगर हम पहले की बात करें तो पहला पाँच मीटर की, सॉरी ज़रा ऐसे समझिए कि पहली बार इसने पहले आलू को उठाने के लिए, उठा के लाने के लिए इसे कितनी दूरी तय करनी पड़ी। तो यहाँ से गई है और यहाँ से फिर आई है, तो गई तो पाँच मीटर और आई है तो पाँच मीटर, तो पहला कितनी दूरी तय की है, पाँच प्लस पाँच यानी कि दस मीटर, ठीक है। दूसरे की बात करते हैं, यहाँ थी, यहाँ से यहाँ गई है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितनी है, पाँच प्लस तीन आठ, आठ यहाँ तक गई है और आठ आई है, तो दूसरा आठ गई है और आठ आई है, ये हो गया। तो ये कितने मीटर, सोलह मीटर हो गया। उसी तरीके से ये यहाँ से यहाँ पर गई है और फिर आई है, तो यहाँ से यहाँ तक जाती है तो कितनी दूरी हो गया, ये भी तीन है ना, तो पाँच तीन आठ तीन ग्यारह, यानी कि ग्यारह आई है और ग्यारह मीटर गई है, तो टोटल बाईस मीटर हो गया। और ऐसे ये करते रहती है कब तक, जब तक दसवां आलू ख़त्म ना हो जाए, ठीक है। तो ये काम ये कितनी बार करती है, दस बार। यहाँ से गई, लेके गई एक बार, यहाँ से दो बार, यहाँ से तीन बार, तो ऐसे वो कितनी बार करती है, दस बार करती है। ध्यान से क्वेश्चन आप समझिएगा। अगर ये ये एपी बनेगा, क्योंकि 16 में से 10 घटाएंगे 6 बचेगा, 22 में से 16 घटाएंगे 6 बचेगा, मतलब ये एक एपी यानी कि समांतर श्रेणी बनेगी। अगर इसमें हम बात करें तो ए की वैल्यू दे रखी है 10 मीटर। अगर हम डी की बात करें तो 16 माइनस दस, सोलह माइनस दस ये आएगा आपका 6 मीटर, यानी डी की वैल्यू आएगी 6। और एन की बात करें तो एन बराबर आपका कितना है, 10, क्योंकि ये 10 बार काम किया जा रहा है, ठीक है। तो कितनी बार काम किया जा रहा है, 10 बार, तो एन की वैल्यू 10। अब हमें टोटल दूरी बतानी है, तो 10 बार का मतलब एस दस बराबर दस बटे में दो N by two, two A, A की वैल्यू कितनी दे रखी है, 10, तो two A plus N minus one, N की वैल्यू दस माइनस वन इंटू डी, और डी की वैल्यू आपकी छः दे रखी है, डी की वैल्यू कितनी है, छः, ये हो गया। जरा काटिए, दो पचे दस, ये पाँच, दो दहा पे बीस ये आ गया, प्लस दस में से एक घटाएंगे नौ और ये गुणे छः, तो ये आपका आ गया पाँच और ये नौ छके चौवन यानी बीस प्लस चौवन, तो ये आपका आ जाएगा चौहत्तर, पाँच गुणे ये चौहत्तर बनेगा, ठीक है। पाँच चौक को बीस और पाँच सत्ते पैंतीस, दो सैंतीस, यानी कि उसने टोटल कितनी दूरी तय की है, तीन सौ सत्तर मीटर। इस लड़की ने टोटल दस, दस आलू लाने में, टोटल दस आलू तक लाने में उसे दूरी तय करनी पड़ी थी तीन सौ सत्तर मीटर। बात समझ में आई? तो देखिए ये क्वेश्चन के दूसरे भी तरीके हो सकते हैं, लेकिन ये एक बेटर तरीका है। अगर इस तरीके से इस क्वेश्चन को समझते हैं और क्वेश्चन करते हैं तो आस-, आराम से आपसे क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। तो अब इस तरीके से हमारा 5.4, 5.3 एक्सरसाइज कंप्लीट होता है। इसके बाद वाला जो एक्सरसाइज यानी कि 5.4 है वो ऐच्छिक है, मतलब आपको मन करता है तो करिए, नहीं करता है तो मत करिए, ठीक है। उसी हिसाब से हम भी देखेंगे कि अगर आपको कराने लायक होगा, होगा तो करा देंगे और नहीं तो फिर यहीं पे चैप्टर हमारा ख़त्म होता है, ठीक है। इसके आगे वाला जो भी चैप्टर शुरू होगा, अ, उसे हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, मतलब जो नेक्स्ट टॉपिक होगा उसे नेक्स्ट में कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए, थैंक यू।